हेलो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो यार, चैनल के सब्सक्राइबर बढ़ा दो यार, बहुत कम है। ठीक है, बात करते हैं मोनिका ओ माय डार्लिंग की। मोनिका ओ माय डार्लिंग में का एंडिंग मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, बट उससे पहले जस्ट कैरेक्टर्स का इंट्रो करवा देता हूँ। इसमें दिखेंगे राजकुमार राव एज ए जयंत, फिर दिखेगी हुमा कुरैशी जो कि मोनिका का रोल कर रही है, राधिका आप्टे एसीपी नायडू के रोल में दिखेंगी। इसके साथ ही आपको दिखेंगे सिकंदर खेर, सुकंत गोयल जो कि गौरव के रोल में, और हमारे कैप्टन झटैक यानी कि शिवा रिंदानी भी दिखेंगे। तो बात करते हैं एंडिंग की। एंडिंग में ये होता है कि राजकुमार राव यानी कि जयंत को पता चल जाता है कि मोनिका का मर्डर हो चुका है और उसका जो खूनी है उसका शक उसे होता है शिवा पे यानी कि कैप्टन अटैक पे, इसलिए वो अपने बहन को जाकर ये बताता है। बट उसी समय वहाँ पर गौरव नाम का एक बंदा होता है जिसने स्टार्टिंग में भी एक मर्डर किया हुआ होता है, वो उसके साथ चला जाता है। एक्चुअल में जो किलर है वो गौरव ही होता है, जिसने मोनिका के अलावा बाकी सिकंदर खेर और एक सीएफओ होता है अरविंद नाम का, उसको दोनों को मरवाया होता है। तो ये जब ऑफिस में जाकर राजकुमार राव वहाँ जाके राजकुमार राव अपने बहन को जाके ये बताता है कि भाई उसे पता है कि असली किलर तक कैसे पहुँचना है करके, क्योंकि रोबोटिक्स का जो मर्डर हुआ था उसमें डिलीटेड एंट्रीज भी रिट्रीव करने का ऑप्शन उसे पता होता है जो कि गौरव को नहीं पता होता है। इसलिए राजकुमार राव और गौरव दोनों एक साथ रोबोटिक्स डिपार्टमेंट में चले जाते हैं। अब राजकुमार राव जैसे ही वो डिलीटेड एंट्री को रिस्टोर करता है तब उसे दिखता है कि वो तो गौरव है जिसने ये एंट्रीज डिलीट की थी। उसी समय गौरव उस पर हमला कर देता है। गौरव उस पर हमला करता है, उसे बहुत पीटता है और रोबोट्स के सामने फेंक देता है। रोबोट्स उसे मारने वाले होते हैं, बट राजकुमार राव अपने आप को बचा लेता है और ऑल ऑफ सडन रोबो रुक जाते हैं। अब गौरव को लगता है कि ये हुआ क्या है, इसलिए वो भी उस जगह पे पहुंच जाता है। बट राजकुमार राव जो है उसके पास एक वॉच होता है जिसकी वजह से वो कंट्रोल कर सकता है और वो गौरव को रोबोट्स के हाथों मरवा देता है। अब यहाँ पे हमें ये भी पता चल जाता है कि अगले दिन एक बड़ा यज्ञ हो रहा है जहाँ पे राजकुमार राव और उसकी गर्लफ्रेंड शालू यानी कि जैन मारी खान, ये दोनों यज्ञ में बैठे हुए होते हैं। और राजकुमार राव को तब भी डाउट होता है कि ये हुआ क्या है, ये मोनिका का मर्डर किसने किया है, क्योंकि उसे गौरव ने बताया होता है मोनिका के अलावा बाकी सबका मर्डर उसी ने किया हुआ है। तभी आके राधिका आप्टे उसे बता देती है कि जो मर्डर है वो उसके ससुर जी ने करवाया था, क्योंकि हुमा कुरैशी के पेट में जो बच्चा था वो उसके ससुर का था और उसका इल्ज़ाम जो है वो उसने कैप्टन अटैक यानी कि शिवा रिंदानी पे लगा दिया था। ये देखकर राजकुमार राव बहुत हैरान हो जाता है। तो लेटर जो होता है उस पर राजकुमार राव, सिकंदर खेर और सीएफओ जो है इन तीनों ने थंब इंप्रेशन दिया होता है और उस पर लिखा हुआ होता है कि वो खून करने वाले हैं कर। अब ये लेटर जो है वो गौरव ने उसके घर में छुपाया हुआ होता है। वो ढूंढने के लिए राजकुमार राव उसके घर में जाता है। जैसे वो घर में जाता है उसे वो लेटर तो मिल जाता है, बट उसी समय दो कोबराज उसके आसपास आ जाते हैं और यहीं पे मूवी का एंडिंग हो जाता है। मुझे लगता है कि ये मूवी का एंडिंग जो है वो पार्ट टू के लिए छोड़ दिया है। पार्ट टू में आपको देखने को मिलेगा राजकुमार राव और साथ ही साथ यहाँ पर ये भी देखने को मिलेगा कि जो फर्स्ट मर्डर के टाइम राजकुमार राव नासिक से बॉम्बे ट्रैवल करता है। उस समय उसे एक लेडी मिलती है, प्लस उसकी बाइसिकल भी चोरी होती है। उन चीज़ों का कहीं ना कहीं लिंक पार्ट टू में आपको ज़रूर देखने को मिलेगा, इसीलिए प्लीज़ ये मूवी देखो, it is a must watch और बहुत ही बढ़िया मूवी है Monica O my darling. Thank you very much for watching this channel और भाई सब्सक्राइब करना ना भूलो। Thank you.